जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल अखंड ज्ञान में। दोस्तों, आप सबने अक्सर देखा होगा, जब कभी भी हम भगवान शिव की पूजा करते हैं और पूजा के बाद आरती करते हैं तो अक्सर लोग कर्पूर गौरम मंत्र का उच्चारण करते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवरात्रि के दिन माता पार्वती और भगवान शिव के विवाह के समय स्वयं श्री हरि विष्णु ने इस कर्पूर गौरम मंत्र से भगवान शिव और माता पार्वती की सर्वप्रथम आराधना की थी। आप सब भी भगवान शिव की पूजा आराधना करने के बाद आरती करके कर्पूर गौरम मंत्र का ज़रूर उच्चारण करते होंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप अब से जब कभी भी भगवान शिव की आरती करें तो कर्पूर गौरम मंत्र का जप ज़रूर करें। इससे भगवान शिव माता पार्वती के साथ साथ निसंदेह भगवान श्री हरि विष्णु की भी कृपा की प्राप्ति ज़रूर होगी। दोस्तों, आप सभी को अपनी आज की इस वीडियो में कर्पूर गौरम मंत्र का अर्थ बतलाने जा रही हूँ, जिसे जानने के बाद आप सब इस मंत्र में छुपे भाव को पूरी तरह से समझ सकेंगे और भगवान शिव और माता पार्वती की पूर्णता भाव विभोर होकर आराधना कर सकेंगे। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। इस मंत्र का अर्थ है, जो कपूर जैसे गौर वर्ण वाले हैं, करुणा के अवतार हैं, संसार के सार हैं और भुजंगों का हार धारण करते हैं, वे भगवान शिव माता भवानी सहित मेरे हृदय में सदैव निवास करें और उन्हें मेरा नमन है। जय माता दी, जय भोलेनाथ।